हलो दोस्तों आज मैं घर पर बनाने जा रहे हूँ पानी पूरी बड़ी अच्छी पानी पूरी बन कर ये तयार होगी तो चलिए देख लेते हैं कैसे बन रहा है इस पानी पूरी का पानी उसके लिए हमें चाहिए होगी दो कैरी, अधरक लसन, प्याज अधा, हरी मर्ची, प चाहिए होगा लॉंग और काली मर्ची, दो तीन, एक इलाइची चाहिए होगी जिससे पानी को बहुत अच्छा फ्लेवर मिलेगा, धनिये को बारी काटके धोकर हमने इसमें डाल दिया है, यहाँ पर हमने जीरा डाला है थोड़ा सा, अब यहाँ पर हम कुछ मसाले डालने जा रहे हैं, जिसमें सबसे पहला होगा लाल मिर्ची थोड़ी सी, अगर आप ज्यादा तीखा नहीं काते तो इसको स्केप कर सकते हैं, फिर हम यहाँ पर ले रहे हैं थोड़ा सा नमक, स्वादनुसार अप नमक अट कर सकते हैं, अब हम यहाँ पर डाजेशन के लिए ले कंसिस्टेंसी को और अच्छा करता है, काला नमक for taste, नमक हमने दो तरीके के डालें, इसलिए बैलन्स करके डालें, यहाँ पर हम ट्रमाटो अट करें, एक ट्रमाटर, देखिए हमने सब को पीस्ट लिया है, पानी आड नहीं किया है, इस तरीके से अगर पानी आड भी करना है, जित्ता भी पानी आपको बनाना है, आप बना सकते हैं और इसको फ्रिज में रख सकते हैं, दो से तीन दिन तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं, यह दिखे है, इसको इसमें अब हम बूंदी डाल देंगे, यह मसाला बूंदी है, आप चाहें तो सिंपल पूदी आ अब हम डालेंगे कुछ मसाले लाल मिर्च पाउडर डालेंगे नमक स्वादो नुसार थोड़ा सा गरम मसाला चाट मसाला धनिया पाउडर अच्छे से हातों से इसको मैश कर लेंगे यह देखिए हमारा सब कुछ कंप्लीट है पानी पूरी पूरी तरीके से बनकर तयार है बड़ी जटपट यह बन गया एक मैं आपके लिए बना कर दे रहे हूँ इसमें हमने आलू का मसाला डाला अब डालेंगे इसमें पानी और प्यास भी हमने यहाँ पर काट कर रख रखे हैं आप चाहें तो बिना प्यास के भी बना सकते हैं और यह लीजिए बहुत ही टेस्टी माउथ वाटरिंग पानी पूरी आपके सामने हैं टेस्ट करिए इसको आप इसे दही पूरी भी बना सकते हैं एंजोय करिए आपके पानी पूरी दही पूरी और मझे बताईएगा क यह से रहा आपका एक्स्पिरियंस thank you so much for watching my video please do like, share and subscribe to my channel